Sanjay Jha, Sanjay Jha, आप जानते हैं भारत देश में बाप बेटे के साथ, बेटा दादा के साथ, ये सब एक परिवार में रहते हैं। अब आपको लगता है कि कोई बड़ा बुजुर्ग जाए तो वो अपने बच्चों पर, जिस घर में वो साथ रहते हैं, वो अपने बच्चों को देने के समय उसमें से 45% रखेगा और 55% दे देगा सरकार को, तो जो उस घर में रहते हैं उनका क्या होगा, जो सारी उम्र उस घर में रहे हैं? क्या ये भारत की जो संस्कृति है, congress पार्टी इसको नहीं समझ रही?
नाविका जी, फिर बहुत गंभीरता के साथ मुझे वक्त दीजिएगा क्योंकि मैं इसका जवाब देना चाहूंगा जो सुधांशु जी ने कहा और आपने जो मुझे प्रश्न पूछा।
आपके पास पूरे 60 सेकंड है।
तो सबसे पहले तो बड़ा जो झूठ जो बीजेपी फैला रही है, क्योंकि बीजेपी जानती है ये चुनाव हारेगी, निश्चित है। एक नया सरकार आएगा, एक नया प्रधानमंत्री आएगा चार जून के बाद। जानते हैं क्या है? क्योंकि ये जानते हैं Inheritance Tax जो है ये आम आदमी के लिए नहीं है, ये तो अदानी टाइप के जो उद्योगपति हैं उनके लिए होता है। जरा आप लोग कुछ पढ़ लिख के आया कीजिए Inheritance Tax पर।
अच्छा,
Inheritance Tax जहां भी लगता है, जो सबसे अमीर होते हैं समाज में उन्हीं पर लगता है, जिनका संपत्ति हजार करोड़ हो, दो हजार करोड़ हो, पांच हजार करोड़ हो। लेकिन आप देखिए कितने जुनून और जज्बे के साथ सुधांशु त्रिवेदी उनके लिए लड़ रहे हैं, लेकिन इनके आंसू किसान के लिए नहीं बहते हैं। इनको हमारे युवाओं के लिए कोई दुख नहीं है, इनको हमारे गरीब के लिए कोई हमदर्दी नहीं है, इनको महिलाओं के साथ जो भी हो ये तो चुपचाप वहां चले जाएंगे। इनको सिर्फ अदानी, अंबानी और जो बड़े उद्योगपति हैं जिनसे उनको पैसा मिलता है चुनाव लड़ने के लिए और घोटालों के लिए, उसी के साथ खड़े रहते हैं ये। तो देखिए मूल प्रश्न नहीं, आ, आप
अरे Sanjay Jha जी, आप भी थोड़ा पढ़ के आइए ना।
You know, <clears throat>
इकोसिस्टम भारत का स्टार्टअप्स वाला कितना है Suhail Seth जी, बता दीजिए।
सुनिए, सुनिए,
जो Startup वाले 20-25 साल के बच्चे कमा रहे हैं, वो, वो क्या आप बड़ा नहीं बनना चाहेंगे?
आपने मुझे रोक दिया।
क्योंकि उनके ऊपर भी लगेगा ये टैक्स।
नहीं नहीं एक नहीं नहीं एक
क्योंकि आज
ये
एक मिनट
ये अडानी अंबानी, वो तो घर घर में अडानी अंबानी बन रहे हैं।
ये ना
नो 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 एक मिनट सुनिए सुनिए नाविका जी, जरा गौर किया जाए, जरा गौर किया जाए, जरा बीच हमको जरा बोलने दीजिए, हमको जरा बोलने दीजिए दो मिनट,
आप आप मेरे एक बात कहिए नाविका, अगर आपके घर में कोई नौजवान हो तो वो क्या बनना चाहेगा? राहुल गांधी बनना चाहेगा या मुकेश अंबानी बनना चाहेगा? आप पूछिए।
जरा मैं बोलूं दो मिनट, बोलूं दो मिनट।
आप कोई भारतीय नौजवान से पूछे जो स्कूल में या कॉलेज में है कि बेटा बड़ा होके बड़े होके तुम क्या बनना चाहोगे?
इतनी अजीब बात है, इतनी अजीब, जरा मैं बोलूं या ना बोलूं बताइए नाविका जी।
अगर उसने आपको बोला कि मैं राहुल गांधी बनना चाहूंगा, मैं अपना नाम बदल दूंगा। वो बनना चाहेगा मुकेश अंबानी, वो बनना चाहेगा गौतम अडानी, वो बनना चाहेगा रतन टाटा। क्यों? क्योंकि these are inspirational people. आप हर वक्त जब आर्ग्यूमेंट लूज करते हो, आप लोगों को गालियां देना शुरू करोगे। How can this work? <clears throat> Rahul Gandhi क्या नौकरी देगा लोगों को? congress पार्टी नौकरी देगी? जो congress पार्टी के सपोर्टर्स, और मैं यहां मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, मैं सीरियसली बोल रहा हूं, Sanjay Jha माफिक लोग जो actually Congress के सपोर्टर्स है, उनके साथ उन्होंने क्या बर्ताव किया?
नहीं, this is a very serious issue, I need to respond to this.
तो ये बात कहनी कि भाई वो अंबानी अडानी अंबानी, कितनी बार आप एक ही चीज को दोहराओगे जिसमें ना तो कोई मूल है ना कोई लॉजिक है।
बिल्कुल, नौकरियां दे कौन
अरे भाई जो देश में प्रगति ला रहे हैं, जो
नाविका, नाविका
रहा है? अगर वेल्थ
नौकरियां दे रहे हैं,
मुझे आप
क्रिएटर्स नहीं होंगे तो नौकरियां आएंगी कहां से? बड़ा सवाल है। संजय मिश्रा भदोही उत्तर प्रदेश से सवाल पूछ रहे हैं, जनता की संपत्ति छीनकर कौन से लोकतंत्र की रक्षा होगी? क्या ये जनता के साथ तानाशाही नहीं होगी? डॉक्टर कपिल भार्गव का कानपुर से सवाल है, congress राजनीतिक विरासत में मिली पार्टी का 55% हिस्सा गैर गांधी को क्यों नहीं दे देते? कब बांटेंगे? ये तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। आपको भी तो विरासत में congress पार्टी मिली है राहुल गांधी को, क्यों किसी और को नहीं बनाते और दे देते पार्टी उनके हाथ में?
नाविका जी देखिए, सच्चाई है कि भारतीय जनता पार्टी का यह दुष्प्रचार हो रहा है। चाहते थे Inheritance Tax ये लाना, इतना बड़ा भाषण दिया सुधांशु जी ने, एक शब्द भी नहीं बोला।
अरे 10 साल रहे नहीं लाए, फैक्ट क्या है?
नहीं, नहीं, फैक्ट तो मैं बता रहा हूं, congress पार्टी का घोषणा पत्र है, इनका तो धोखा पत्र, तो 2 करोड़ नौकरी, 15 लाख, तो सब दुनिया ने देख लिया है, सब समझ चुके हैं।
सुधांशु त्रिवेदी ये कहते हैं, जयराम रमेश कहते हैं कि आप 2017 में लाने वाले थे, 2019 में लाने वाले थे, ऐसे रिपोर्ट्स आए। आप क्या जयराम रमेश से डर गए इसलिए नहीं लाए?
ये तो उनसे पूछिए, इनको जवाब देने दीजिए।
देखिए Sanjay Jha जी प्रबुद्ध व्यक्ति हैं, पर आज इन्होंने अपने पूरे वक्तव्य में फैक्ट एंड फिगर्स की बजाय एक नेता के रूप में ज्यादा बोला। और अब आप खुद सोच लीजिए, जयराम रमेश जी ज्यादा बड़े गुरु हैं या भैया sam pitroda ज्यादा बड़े गुरु हैं?
मोदी जी तो नेता हैं तो झूठ बोलते हैं क्या?
आ, उदित राज तो खुद ही बोल चुके कि अब सुनिए सुनिए सर एक मिनट, उनके ऑफिशियल प्रवक्ता उदित राज हैं और जो चुनाव भी लड़ रहे हैं, और उन्होंने कहा sam pitroda ने बोला सही है। अब बताओ भैया, जयराम सही है या उदित राज जिनका नाम था रामराज वो सही है? हे राम, कम से कम ये तो बता दो कि congress में कौन सही है। अब मैं एक और बात कहना चाहता हूं, वो पिछली बार रह गया था नाविका जी, प्रधानमंत्री जी ने कहा ना हर साल एक पीएम होगा। नहीं नहीं साहब, हर साल नहीं, लोग एक साल इंतजार कौन करेगा? अगर इनकी ख्वाबों ख्यालों वाली कभी सरकार आ जाए, ये तो कहेंगे हर दिन बदल दो भैया। वो पुराना वाला गाना था ना कि सोमवार को हम मिले, मंगलवार को नैन, और बुध को मेरी नींद गई और जुमे रात को चैन, और शुक्र शनि कट मुश्किल से आज है एतवार, और सात दिनों के लिए है भैया सात सात पीएम तैयार।
इसका जवाब दे दूं मैं, इसका जवाब दे देता हूं मैं नाविका जी।
इनकी स्थिति तो वो होने वाली है, मगर चिंता मत करिए Sanjay Jha जी, जो अमित शाह जी ने कहा है, जो चिदम्बरम जी के बयान पे याद रखिए, हिंदी में एक कहावत होती ना, नौ मन तेल होगा न राधा
ये सुधांशु जी,
ना राधा नाचेगी।
नाचेंगी। इसलिए सबको पता है कि क्या हकीकत होने वाली है।
ठीक है सुधांशु जी,
और इसीलिए मैं यहां पे एक और बात भी कह दूं, एक बात देखिए, यहां फिर भारत की परंपरा और भारत की क्षमता का आपको आइडिया नहीं है, इसलिए आप इस प्रकार की बात कहने का प्रयास कर रहे हैं।
अरे मेरा बोलने दीजिए।
मैं पुनः यह बात कह रहा हूं कि जो sam pitroda ने कहा है, जो कुछ राहुल गांधी जिस सोच के साथ चल रहे हैं, Sanjay Jha जी उनको समझाइए, ये विदेशी नहीं विघटनकारी सोच है।
नाविका जी मुझे 30 सेकंड दिया जाए।
बिल्कुल।